लॉब्स वेल्कम तो माइ यूटूब चैनल और इस वीडियो में हम देखिंगे शिलवर का अनलेसिस पूर नेक्स वीग तो शिलवर लास्ट ट्रेदिंग सेशन में 64,905 बे उप्लोज हुआ लगबग 65,000 के रोग 1125 रुपए लॉज के साथ 1.71% नीचे तो यहां हमने अच्छे खासी प्रॉफिट बुकिंग आते हैं हमने रेकॉर्ड हाई भी देखे थे और करण लेवल पर ऊपर से अच्छे खासी प्रॉफिट भी बुकिंग देखिए तो यहां शुरू करते हैं अनलेसिस मंतली चार्ट से तो मंतली चार्ट पर आप देख सकते हो कि सिल्वर जो है तो अभी गेन दिखा रहा है 6.5 परसें लगबग चार आजर रूपे गेन दिखा रहा है और यहां हमने रेकॉर्ड हाई लेवल भी देखे थी एज एक्सपेक्टेड और उपर के लेवल से थोड़ा सा भी प्रॉफिट बुकिंग भी देख रहे है लास्ट मंत जो हमने लगबग 17 रूपे का लास्ट देखा था 2.7 परसें नीचे बंद हो आता सिल्वर इस महीने हमने लगबग 6% गेन के साथ अभी तक ट्रेड कर रहे हैं और अभी इस महीने के लिए सिर्फ एक ही दिन बचा है सो मॉर का तो उसके बाद में हमें पता चल जाएगा कि सिल्वर जो है तो कितने गेन के साथ बंद हो जाता है इस महीन तो यहां से रिवर्सल भी आ सकता है और यह फॉल्स ब्रेक आट भी बन सकता है तो यहां आपको ध्यान रखना है कि 66,500 के उपर ही अगर विटली क्नोजिंग देता है इसलोग तो ही हम देख सकते कि उपर के लेवल आएंगे तब तक कि यह जो सिगनल है यह सिर्फ बाउंस का हमारा टार्गेट था वो तो टार्गेट अच्छी हो चुका है उसके बाद में हमने लगबग 68,100 तक हाय देखा था तो वो तो बोनस था जिन्होंने भी लॉंग पॉजिशन ली होगे नीचे के लेवल पर अभी यहां जो है तो नीचे सपोर्ट बहुत ही दूर है तो लेवल से देड से 2000 पॉइंट नीचे सपोर्ट है एस पर विकली जाड तो उन लेवल पर आता है तो आप स्टॉप लॉस के साथ लॉंग जा सकते हूं क्योंकि फिर से मुझा लगता है कि सिल्वर कोशिश कर सकता है जो रेजिस्टन से उसे तोड़ने की मगर आपको अगर यह स्विंग ट्रेड लेना है तो आपको स्टॉप लॉस के साथ ही लेना पड़ेगा और जो टार्गेट रहेगा आपका वह 66,500 से लेकर और उपर जो इन्वेस्मेंट टार्गेड बनता है उसका बनता है लगबक 71,200 का तो यहां लॉंग जा सकते हैं मगर करन्ट लेवल प जो है तो नीचा आ रहे है ऐसा लगता है मुझे कि थोड़ा सा कर्रेक्शन देने के बाद फिर से हो सकता है कि सिल्वर जा है तो अपना जो अप्टेंड है वो कंटिन्यू करें एस पर डेली चार्ट तो यहां जो टार्गेट थे हमारे 64,250 उसके बाद में 65,600 और उसके बा आवरेज है वो 63,700 से लेकर जो नीचे एक माइनर आवरेज है वो 63,100 तो यह जो है यह बाइंग जोन रहेगा मगर यहां अगर आप बाहर करते हो तो आपको stop loss लागाना जुरूरी है यह से ट्रेड रहेगा अगर stop loss निकल जाता है तो आपको जो भी loss होगा वो लेकर निकल जाना पड़ेगा stop loss रहेगा इसमें थोड़ा सा डीपर stop loss रहे सकता है इसमें तो लगबग 62,500 का stop loss लागाना पड़ेगा और उपर के तरफ जो टार्गेड बनेंगे वो बनेंगे सेम 66,500 से लेकर जो current high था वे फिर से टार्गेट रहेगा 68,000 का तो उन टार्गेट के कर पाता है कि नहीं इस average कर रहा है अगर इस average को support लेकर reversal देता है तो भी आप enter कर सकते हो वही टार्गेट रहेंगे 66,500 से लेकर 68,000 के और जो maximum target मुझे लगता है अगर यह condition worse हो जाती है तो हम 71,000 75,000 और लगबग 81,000 तक भी level देख सकते हैं मगर यह जो वार की situation है यह अगर situation worse हो गई तो वहाँ अगर risk बढ़ गया ज्यादा तो हम booleans और gold और silver में दोनों में अच्छे खस्ते rally आते हुए देख सकते हैं फिलाल तो वैसा ही लग रहे है कि वो rally continue होगी मगर कह नहीं सकते क्योंकि weekly chart पे जो rejection आया है कभी कभी दो चार हफ्ते चलता है तो उसमें जो है तो बहुत नीचे के भी level आ सकते हैं वहाँ से रिवर्सल भी उतना ही strong आएगा मगर उपर जाने से पहले नीचे के बहुत deeper level भी market दिखा सकता है तो यहाँ दोनों तरब के trade रहेगे और volatility at the peak रहेगी आपको दोनों तरब की trade देखने को मिलेंगे आप देख सकते हो कि जिस तरह से उपर गया था gold silver किस speed से वह नीचे आया है तो वैसे भी जो support है उसको तोड़कर बहुत नीचे भी जा सकते है यह bullion on panic selling और margin call और बहुत सारी चीज़े रहते ही market में उसके जैसे और फिर से ओ current level पे आ जाते तो ज्यादा रहेगा आपको stop loss के साथ trade लेना होगा और अभी जो market है उसके लिए आपको deep pocket रखने है इसका मतलब है कि आपके stop loss बहुत deeper रहेंगे और most of the time आपके stop loss भी trigger होगी अगर आप यह effort नहीं कर सकते तो दूर रही market से market को थंडा होने दीजिए बात में जो है तो एंट बाकी trading future में तो उसमें थोड़ी सी risk रहेगी क्योंकि यह सभी bullion जो है तो news flow पे react करेंगे और उस तरह से आप जो है तो intraday में या फिर positional moment आते हुए देखेंगे बूलियंस में तो थोड़ा से risk की रहे सकता है मामला तो जो risk ले सकते हैं वही लोग trade कीजिए बाकी लोग जो तो wait and watch कर सकते हैं थोड़ा सा थंडा होने के बाद आपको फिर से जो है तो बहुत सारे मौके मिलेंगे market में तो I hope so कि यह आपके लिए helpful रहेगा तो प्लीज द जाएगे अगर आपको join करना है तो आप link को follow किजिए वहां जाकर आपको details सब मिल जाएगे and thank you for watching this video